हेलो दोस्तों, ये प्रैक्टिस सेशन का आज दूसरा वीडियो है। हमने ट्वेंटी तक क्वेश्चन कर लिए थे फर्स्ट वीडियो में, तो आज ये सेकंड वीडियो में हम ट्वेंटी के आगे से करते हैं। तो आज का ट्वेंटी वन जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन, सामवेद के उपवेद का नाम है। तो जो सामवेद के उपवेद का नाम है वो गंधर्व वेद है। सामवेद के उपवेद को गंधर्व वेद कहते हैं। ये किसी एग्जाम में आया भी था ये क्वेश्चन कि सामवेद के उपवेद को क्या नाम दिया गया है, तो सामवेद का उपवेद गंधर्व वेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामगान के मुख्य भाग को क्या कहा जाता था? सामगान का जो मुख्य भाग होता था हम उसको क्या कहते थे? प्रस्तोता, अनंतर, उद्गय, उपद्रव। तो सामगान के मुख्य भाग को हम उपद्रव कहते थे। सामगान के मुख्य भाग को हम उपद्रव कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसको थोड़ा जूम कर देती हूँ। हमारा ट्वेंटी थ्री जो क्वेश्चन है, वैदिक संगीत कितने भागों में बटा था? तीन, चार, सात या नौ? तो वैदिक संगीत हमारा सात भागों में बटा था। वैदिक संगीत सात भागों में बटा था। वैदिक काल में संगीत को क्या संज्ञा दी गई थी? वैदिक काल में संगीत को शिल्प की संज्ञा दी गई थी। वैदिक काल में संगीत को शिल्प की संज्ञा हम देते हैं। It means वैदिक काल में संगीत को हम शिल्प कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीस वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करने वाले व्यक्ति को वैदिक काल में क्या कहा जाता था? छत्तीस वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करने वाले व्यक्ति को हम रुद्र कहते थे। इससे फर्स्ट वीडियो में भी एक क्वेश्चन था कि 48 वर्ष तो अड़तालीस वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करने वाले व्यक्ति को वैदिक काल में क्या कहा जाता था? तो जो 48 मतलब 48 वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करने वाले व्यक्ति को हम आदित्य कहते थे। ये देखिए ऑप्शन में आदित्य भी है, लेकिन वो 48 वर्ष तक जो शिक्षा ग्रहण करते थे वैदिक काल में उनको हम आदित्य कहते थे, और जो 36 वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करते हैं वैदिक काल में उनको हम रुद्र कहते हैं, उनको हम रुद्र कहते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन रुद्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृहत, वैरूप, वैराज, शाकवर, रयंतर, ज्येष्ठ, भारुंड, वामदेव आदि किसके प्रकार हैं? तो ये वृहत, वैरूप, वैराज, शाकवर, रयंतर, ज्येष्ठ, भारुंड, वामदेव आदि जो है ये सामगान के प्रकार थे। ये किसके प्रकार थे? सामगान के प्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन, पाँच सौ ईसा पूर्व पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में कितने सूत्र वर्णित हैं? कितने सूत्र वर्णित हैं? तो सबसे पहले तो इसमें देख लीजिए पाणिनिकृत अष्टाध्यायी जो ग्रंथ लिखा गया है वैसे ही मुख्य रूप से व्या, व्याकरण के ऊपर थी जो अष्टाध्यायी उन्होंने पाणिनि मुख्य रूप से व्याकरण के थे ये पाणिनि। पाणिनिकृत जो अष्टाध्यायी ये पाँच सौ ईसा पूर्व में लिखी गई, इससे तो एक क्वेश्चन ये बन जाता है। फिर इसमें कितने सूत्र हैं? तो थ्री वन वन फाइव मतलब तीन हज़ार एक सौ पंद्रह इसमें सूत्र है। पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में तीन हज़ार एक सौ पंद्रह सूत्र हैं। सॉरी, पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में तीन हज़ार एक सौ पंद्रह सूत्र हैं। इसका राइट ऑप्शन ये हो जाएगा। ट्वेंटी एट में आते हैं कि महर्षि याज्ञवल्क्य द्वारा रचित याज्ञवल्क्य स्मृति में कुल कितने श्लोक हैं? तो महर्षि याज्ञवल्क्य स्मृति में कुल एक हज़ार तीन श्लोक हैं, एक हज़ार तीन श्लोक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महर्षि मंडूक के अनुसार षड़स्वर की उत्पत्ति किस पक्षी से हुई है? ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, महर्षि मंडूक के अनुसार षड़ज स्वर की उत्पत्ति किस पक्षी से हुई है? तो महर्षि मंडूक के अनुसार षड़ज स्वर की उत्पत्ति मयूर से मानी जाती है, मयूर से। गाइस सात स्वर हैं हमारे, षड़ज, ऋषभ, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद। मतलब स, रे, ग, म, प, ध, नि, ये जो स्वर हैं तो सभी स्वरों की उत्पत्ति किसी ना किसी आ, मानी गई है जानवरों से, तो पशु से मानी गई है। तो जो हमारा षड़ज स्वर है वो मयूर से है, इसको आप नोट भी कर सकते हैं। ऋषभ यानी कि जो रे है उसकी उत्पत्ति चातक से मानी जाती है, चातक मतलब बगुले को शायद कहते थे। और ग यानी कि यहाँ गंधार जो है हमारा ग जो स्वर है, तो गंधार की उत्पत्ति बकरे से मानी जाती है। मध्यम या माँ की उत्पत्ति यानी कि कौवे से मानी जाती है। पंचम यानी पा की उत्पत्ति कोयल से मानी जाती है, पा की उत्पत्ति कोयल से मानी जाती है। और जो हमारा धा की उत्पत्ति मेढक से मानी जाती है, धा की उत्पत्ति मेढक से मानी जाती है। और नी यानी निषाद की उत्पत्ति जो है हाथी से मानी जाती है। तो ये है हमारा, तो आपको सात स्वर की उत्पत्ति मैंने बता दी है किस किस से मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, और ये षड़ज स्वर की उत्पत्ति मयूर से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, रामायण काल में सॉरी सॉरी रामायण काल में गायक को क्या कहा जाता था? उद्गाता, शिल्पी, गायक या गांधर्व? तो रामायण काल में गायक को हम शिल्पी कहते थे। रामायण में नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामायण में कितने श्लोक हैं? तो रामायण में चौबीस हजार श्लोक हैं, रामायण में चौबीस हजार श्लोक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत में कितने श्लोकों का संकलन है? छत्तीस हजार, सोलह हजार, चौबीस हजार या एक लाख? तो महाभारत में एक लाख श्लोकों का संकलन है, महाभारत में एक लाख श्लोकों का संकलन है। रामायण में कितने थे? चौबीस हजार और महाभारत में एक लाख श्लोकों का संकलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि नारदी शिक्षा, संगीत मकरंद, पंचम संहिता तथा राग निरूपण आदि ग्रंथ किसने लिखे हैं? नारदी शिक्षा किसका है वैसे? नारदी शिक्षा नारद जी का ही तो है, नाम से ही। तो नारदी शिक्षा नारद का है, तो ये सभी ग्रंथ नारद के ही हैं। संगीत मकरंद भी नारद जी का ही ग्रंथ है, पंचम संहिता नारद जी का ही ग्रंथ है और राग निरूपण भी नारद जी का ही ग्रंथ ग्रंथ है। तो ये चारों ग्रंथ नारद जी के ही हैं। लिख सकते हैं नारदीय शिक्षा, संगीत मकरंद तो बहुत फेमस है, पंचम संहिता और नाग राग निरूपण ये दोनों भी आ सकते हैं एग्जाम में। तो ये चारों ग्रंथ नारद जी से रिलेटेड हैं।
तो इसका राइट ऑप्शन, एक सेकेंड सॉरी, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा नारद। तो ये देखिए, इसका राइट ऑप्शन नारद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रुद्र वीणा का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? रुद्र वीणा का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? तो रुद्र वीणा का सर्वप्रथम उल्लेख संगीत मकरंद में मिलता है। संगीत मकरंद किसकी रचना है थी? नारद जी की। अभी मैंने बताया लास्ट क्वेश्चन में कि संगीत मकरंद नारद जी की रचना है और रुद्र वीणा का उल्लेख सर्वप्रथम संगीत मकरंद में हमें प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाट्यशास्त्र रचनाकार, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन, भरत जी हैं। नाट्यशास्त्र के रचनाकार भरत जी हैं और संगीत का सबसे प्राचीन ग्रंथ जो है नाट्यशास्त्री माना जाता है। नाट्यशास्त्र में कुल कितने अध्याय हैं? नाट्यशास्त्र में कुल कितने अध्याय हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार, और ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं जिसमें नहीं पूछा जाता है, हर एग्जाम में पूछा ही जाता है कि नाट्यशास्त्र में कुल कितने अध्याय हैं। तो नाट्यशास्त्र में छत्तीस अध्याय हैं। नाट्यशास्त्र में छत्तीस अध्याय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाट्यशास्त्र में कितने श्लोक हैं? नाट्यशास्त्र में कितने श्लोक हैं? तो नाट्यशास्त्र में छत्तीस अध्याय हैं और छत्तीस हजार ही श्लोक हैं। नाट्यशास्त्र में छत्तीस अध्याय हैं, नाट्यशास्त्र में छत्तीस हजार श्लोक है। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कितने श्लोक हैं, तो छत्तीस हजार श्लोक हैं, thirty six thousand. Next question है, संगीत से संबंधित नाट्यशास्त्र में कुल कितने अध्याय हैं? टोटल कितने अध्याय थे नाट्यशास्त्र में? थर्टी सिक्स, छत्तीस अध्याय थे टोटल नाट्यशास्त्र में। अब इसमें क्वेश्चन देखिए कि संगीत से संबंधित कितने अध्याय हैं। नाट्यशास्त्र नाम से स्पष्ट है, स्पष्ट है मतलब कि नाट्य से रिलेटेड अध्याय हैं, लेकिन कुछ संगीत से मोस्टली मतलब स्पेशली संगीत से रिलेटेड हैं। तो संगीत से रिलेटेड जो संगीत से संबंधित जो अध्याय थे नाट्यशास्त्र में वो टोटल छः थे। छः अध्याय नाट्यशास्त्र में संगीत से संबंधित थे। तो नाट्यशास्त्र संगीत से संबंधित नाट्यशास्त्र में कुल कितने अध्याय हैं? तो छः अध्याय हैं। और ये 28 से 33 तक जो अध्याय मिलते हैं, मतलब अट्ठाय अध्याय 28, अध्याय अध्याय 29, अध्याय 30, 31, 32 और 33। तो 28 टू 23 जो हमारा लेसन है, अध्याय हैं, वो म्यूजिक से, संगीत से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि श्रुतीश्वर ग्राम व मूर्छना का परिचय नाट्य शास्त्र के किस अध्याय में किया गया है? मैंने अभी बताया कि 28 से 33 तक जो अध्याय हैं, मतलब 1 से 36 तक टोटल अध्याय हैं नाट्यशास्त्र में, और 33 से सॉरी 28 से 36 तक संगीत के अध्याय हैं, ठीक है? 28 इसको नोट कर लीजिए कि 28 से 33 तक के अध्याय संगीत के अध्याय हैं। तो जो 28वां अध्याय शुरू होता है 28वां अध्याय जो है जो है हमारा वो श्रुति स्वर ग्राम मूर्छना का परिचय कराता है। क्वेश्चन हमारा है कि श्रुति स्वर ग्राम व मूर्छना का परिचय नाट्यशास्त्र के किस अध्याय में मिलता है? तो श्रुति स्वर ग्राम मूर्छना का परिचय नाट्यशास्त्र के अट्ठाईसवें अध्याय में हमें प्राप्त होता है, मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं कि गायक व वादकों की वृंद सज्जा का वर्णन नाट्यशास्त्र के किस अध्याय में है? गायक व वादकों की वृंद सज्जा का वर्णन, वृंद सज्जा मतलब जो समूह में गाते थे उसी को वृंद सज्जा भी कहते हैं, समूह में गाना। तो गायक वादकों की वृंद सज्जा का वर्णन नाट्यशास्त्र के किस अध्याय में है? तो गायक गायक और वादकों की वृंद सज्जा का वर्णन उनतीसवें अध्याय में मिलता है, नाट्यशास्त्र के उनतीसवें अध्याय में हमें मिलता है। उनतीसवें अध्याय एक चीज के लिए और बहुत प्रसिद्ध है, जैसे कि देख रहे हैं लिखा हुआ है वीणा। वीणा के लिए भी, तत्ववादों के लिए भी जो हमारा उनतीसवां अध्याय था नाट्यशास्त्र का, वो बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। तो उनतीसवें अध्याय में गायक और वादकों की वृंद सज्जा का वर्णन और वीणा का वर्णन भी मिलता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।